Rajasthan का दिल खुरों की लय और रेत के धुरों के बहाव में धड़कता है, जहां रेगिस्तान अपने कठिन परिवेश में जीवन की कहानियां सुनाता है। यहाँ एक समुदाय रहता है, चरवाहा, रायका, गुज्जर और कई अन्य।
राई के बेटे वरदान है कि आटा लेके नहीं
हाँ। बस।
खाणो हाथ लेर फिरे को
चलेंगे, खाना लेके साथ में नहीं जाते हैं।
हाँ।
खाणो हाथ राखणो तू खाणो आई है। जमीन यहाँ दूध में डालो।
गर्माहट के लिए ऊन, जीविका के लिए दूध, खेतों की जुताई के लिए खुर, भूमि को हरा भरा करने वाली गति, उनका जीवन उनके पशुओं के आसपास घूमता है। लेकिन रेगिस्तान रहने के लिए आसान जगह नहीं है। रेगिस्तान की दूरियां समुदायों को अलग थलग करती हैं, विकास उनके जीवन यापन के लिए एक चुनौती बन रहा है और जलवायु परिवर्तन का सीधा प्रभाव दिख रहा है। ऐसे में रोजमर्रा के कार्य संघर्ष बन जाते हैं और प्रगति दूर की मृगतृष्णा बन जाती है। लेकिन एक नई सुबह हो रही है जो रेगिस्तानी सूरज और आजीविका पर एक चमकते प्रकाश को अपने साथ लिए हुए है। दूध अब लंबे समय तक ताज़ा रहता है, ऊन से उत्पाद साफ और तेज़ी से बनते हैं, सौर ऊर्जा समुदाय को सशक्त करती है, नई संभावनाएं और सपने सामने आते हैं। आइए चरवाहों के साथ एक ऐसी यात्रा पर चलें जहां परंपरा एक प्रगतिशील भविष्य के लिए प्रौद्योगिकी से मिलती है।
सावण आवण कई गयो के गयो कवल।